तो इस वीडियो में हम बात करेंगे life cycle of malaria की। तो डायरेक्ट पॉइंट पर आते हैं, life cycle of malaria जो है वो डाइजेनेटिक है, यानी दो होस्ट्स में वो अपना life cycle कंप्लीट करता है, एक तो मैन और दूसरा फीमेल एनाफिलस मॉस्किटो। मैन जो है वो इंटरमीडिएट होस्ट होता है। इंटरमीडिएट होस्ट वो होता है जिसमें पैरासाइट अपना asexual mode of life cycle complete करता है, और मॉस्किटो जो है डेफिनेटिव होस्ट, और इसमें जो है अपना सेक्सुअल मोड ऑफ रिप्रोडक्शन तो कंप्लीट कर। स्टार्ट हम करते हैं यहाँ से। मॉस्किटो जब बाइट करता है मैन को, तो मैन के वो लिवर में आधे घंटे के बाद पहुँच जाता है और लिवर में वो लिवर शाइजोगोनी करता है, यानी मल्टीप्लिकेशन करता है अपनी, और वहाँ पर वो शाइजॉन्ट्स बनाता है। बहुत सारे पैरासाइट्स रिलीज करता है, उन्हें हम शाइजॉन्ट्स कहते हैं। तो शाइजॉन्ट्स बनाने के बाद वो आरबीसीज में पहुँच जाते हैं और वहाँ पर भी उनकी एरिथ्रोसिटिक शाइजोगोनी हो जाती है, यानी वो वहाँ पर भी मल्टीप्लाई होके मीरोजाइट्स जो है बनाते हैं। और यहाँ पर मीरोजाइट्स जो है, मीरोजाइट्स ऑकर होते हैं एज गेमेटोसाइट्स, यानी वो in the form of gametes होते हैं, in the form of male and in the form of female in blood. तो ब्लड में मीरोजाइट्स एज गेमेटोसाइट्स होने के बाद जब वो ब्लड में फ्लो करते हैं, मॉस्किटो बाइट करता है, वहाँ पर वो ब्लड जब हमारा सक करता है तो मीरोजाइट्स जो है उसमें आ जाते हैं। तो उसके गट में, उसके स्टमक में उसको फिर गेमेटोगोनी हो जाती है। यहाँ पर जैसा कि मैंने कहा कि मॉस्किटो एक डेफिनेटिव होस्ट है, तो उसके गट में पहुँचने के बाद वहाँ पर जो है गेमेटोगोनी हो जाती है, यानी वो फ्यूजन ऑफ गेमीट्स हो जाता है। जो मीरोजाइट्स एज गेमीट्स उसने उठाए थे हमारे ब्लड से, तो उसके गट में पहुँचने के बाद वो जो है आपस में फ्यूजन करते हैं और वहाँ पर स्पोरोजाइट्स बनाते हैं। स्पोरोजाइट्स जो है ये इन्फेक्टिव टू मैन है, इन्फेक्टिव स्टेज होता है। तो स्पोरोजाइट्स बनने के बाद यहाँ पर वो फिर फॉरवर्ड करते हैं इनटू सेलिवरी ग्लैंड्स, और सेलिवरी ग्लैंड्स में पहुँचने के बाद जब कभी भी वो ह्यूमंस को बाइट करते हैं तो अपना एंटीकोगुलेंट डालते वक्त जो है स्पोरोजाइट्स भी ह्यूमंस में बाइट के थ्रू आ जाते हैं, और ह्यूमंस में आने के बाद फिर से वो लिवर सेल्स में पहुंचकर लिवर शाइजोगोनी बनाते हैं और इस तरह से अपना life cycle जो है चलाते रहते हैं। तो I hope आप उनको समझ आ गया होगा। शॉर्ट में मैंने यहाँ पर बताने की कोशिश की है। अगर कोई डिटेल्ड वीडियो चाहता है तो वो नीचे कमेंट बॉक्स में कमेंट करके पूछ सकता है।